इसराइल हमास युद्ध के बीच इसराइली सेना दो मोर्चों पर युद्ध का सामना कर रही है। इसराइली से हिजबुला भी उत्री इसराइल पर अपने हमले तेज कर रहा है। इसराइली सेना दो मोर्चों पर युद्ध का सामना कर रहा है। बॉडर पर पेट्रोलिंग करती है लेकिन हिजगुल्ला को लेकर इसराइल का कहना है कि अगर हमास के साथ संघर्ष विराम होता है तो भी उत्तरी बॉडर पर इसराइल के आपरेशन नहीं रुकेंगे इसको लेकर पिछले हफ़ते ही इसराइल के रक्षा मंत्री यौफ गेल तो वो हिजबुला पर हमला करने के लिए लेबनान में घुश सकता है लेकिन हिजबुला के लिए युद इतना आसान नहीं होगा क्योंकि अभी तक हिजबुला ने इसराइल के खिलाफ जितने भी युद लड़े हैं वो सब ही युद हारा है आपको बता दे कि 14 अगस 2006 को इस इसराइली सेना ने लेबनान पर हमला किया था और उस दौरान IDF लेबनान के भीतर घुश गई थी और इस युद में भी हिजबुला को काफी नुकसान हुआ था लेकिन बड़ा सवाल ये है कि अगर हिजबुला पर इसराइल हमला करता है तो क्या वो अपनी रक्षा कर पाएगा तो आपको बता दे कि एरान के इशारे पर ही हिजबुला लगातार इसराइल पर हमले कर रहा है या युँ कहें कि हिजबुला इसराइल के खिलाफ इरान का ही एक मुखोटा चहरा है इरान के शीर्स नितरत की तरफ से भी हिजबुला को इसराइल पर हमले तेज करने की छूट मिल चुकी है लेकिन इसके बावजूद भी अगर इसराइल और हिजबुला में युद्ध छ चड़ता है तो इरान के हत्यार इसराइल के खिलाफ काफी एहम सावित होंगे